Translation given by Srila Prabhupada. जय श्रील प्रभुपाद। यह श्रीमद् भागवत भगवान की साहित्यवतार है, जिसे भगवान के अवतार वेद व्यास ने संकलित किया है। यह सभी लोगों के परम कल्याण के निमित्त है और यह सभी तरह से सफल, आनंदमय तथा परिपूर्ण है। तात्पर्य गिवन बाय श्रील प्रभुपाद। जय श्रील प्रभुपाद। भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु ने घोषित किया है कि श्रीमद् भागवत समस्त वैदिक ज्ञान तथा इतिहास की निर्मल वाणी है। इसमें भगवान के संसर्ग में रहने वाले कतिपय महान भक्तों के चुने हुए चरित्र दिए गए हैं। श्रीमद् भागवत भगवान कृष्ण का साहित्य अवतार है, अतएव यह उनसे अभिन्न है। हमें श्रीमद् भागवत की पूजा उसी सम्मान से करनी चाहिए जिस तरह हम भगवान की करते हैं। हम इसके सचेष्ट एवं धीर अध्ययन के द्वारा भगवान का परम आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। जिस प्रकार भगवान पूर्ण प्रकाश, पूर्णानंद तथा सर्वथा पूर्ण हैं, उसी तरह ये श्रीमद् भागवत भी है। हमें श्रीमद् भागवत का पाठ करने से परब्रह्म श्री कृष्ण का सारा दिव्य प्रकाश प्राप्त हो सकता है, बशर्ते कि हम इसे पारदर्शी गुरु के माध्यम से ग्रहण करें। पुरी में भगवान चैतन्य के दर्शनार्थ जितने लोग आते थे, उनसे महाप्रभु के निजी सचिव श्रील स्वरूप दामोदर गोस्वामी यही कहा करते थे कि किसी भक्त भागवत से ही भागवत का अध्ययन करना चाहिए। भक्त भागवत स्वरूप सिद्ध प्रामाणिक गुरु हैं और वांछित फल प्राप्त करने के लिए उन्हीं से भागवत की शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। भागवत के अध्ययन से वे सारे लाभ प्राप्त हो सकते हैं जो भगवान की साक्षात उपस्थिति से होते हैं। यह भगवान कृष्ण के उन समस्त आशीर्वादों को प्रदान करने वाला है जो भगवान के साक्षात संपर्क से मिल सकते हैं। आप में से कितने लोग प्रतिदिन भागवत का अध्ययन करते हैं? श्रीमद् भागवतम का अध्ययन प्रतिदिन करते हैं। आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे, ये भागवत पुराण कितना इम्पोर्टेंट है, ये कैसे आया, कहाँ से आया। आप सभी को शायद श्रीला सुखदेव गोस्वामी और परीक्षित महाराज के बारे में पता होगा।
परीक्षित महाराज अपने माँ के गर्भ में थे तो उनको ब्रह्मास्त्र से मारने का प्रयास किया गया। तो उस समय स्वयं भगवान उनकी माँ के गर्भ में जाकर उनको बचाए। पहली बार परीक्षित महाराज ने भगवान को देखा था और उनका नाम परीक्षित क्यों रखा गया? क्योंकि परीक्षित मतलब जो हमेशा परखता है, जांच करता है। किसका? उस व्यक्ति का जो उसने अपने गर्भ में, माँ की गर्भ में देखा था। किनको देखा था? भगवान स्वयं को। तो पूरे जिंदगी उन्होंने क्या देखा? केवल और केवल एक ही चीज, वो व्यक्ति कहाँ है जो मैंने मेरी माँ के गर्भ में देखा था। तो परीक्षित महाराज बचपन से एक शुद्ध भक्त थे। वैसे तो वो राजा थे, बहुत बड़े चक्रवर्ती सम्राट थे। उनकी प्रजा के अंदर, साम्राज्य के अंदर कोई भी व्यक्ति गलत काम नहीं कर सकता था। तो कलयुग जब वहाँ पे बैल और एक गाय को मार रहे थे तो राजा परीक्षित वहाँ पर आए और उन्होंने उसको मारने का, कलयुग को मारने का साहस किया। मारने ही वाले थे। तो कलयुग ने एकदम से भगवान के, उसके राजा परीक्षित के पैर पकड़ लिए। क्षत्रिय का ये धर्म होता है, यदि कोई भी व्यक्ति उनको सरेंडर हो जाए, समर्पित हो जाए, तो उनको उनको सुरक्षा देनी ही होती है। क्षत्रिय का धर्म होता है, यदि कोई लड़की उनसे बोले कि मुझे आपसे शादी करनी है तो वो उसको अपनाता ही है। क्षत्रिय का धर्म है कि वो कभी अपने युद्ध से बाहर ना जाता है। तो ऐसे ही क्षत्रिय का धर्म रहता है कि जब भी यदि कोई उसको समर्पित हो तो उनको उनको सुरक्षा संरक्षा देनी ही होती है। तो कलयुग जब उनको समर्पित हो गए तो उन्होंने पूछा कि अब मुझे आपके साम्राज्य में रहने की जगह दीजिए। तो कलयुग को बोला गया कि अच्छा तुम ऐसा कीजिए कि इन चार जगहों पर रह सकते हैं। कौन कौन से? जो प्रभुपाद ने निषेध किए हैं। अब आप देखिए, प्रभुपाद ने जो हमें ये चार चीजें नहीं करने को बोला है वो कहाँ से लिया गया है? एक प्लेस, एक श्रीमद् भागवतम से लिया गया है। ऐसे ही कोई दिमाग से बनाया हुआ नहीं है। No meat eating, no gambling, no intoxication, no illicit affairs. ये चार चीजें भागवतम में कलयुग के लिए बोला गया कि इन चार जगहों पे आप बैठ सकते हैं। तो कलयुग ने बोला, कलयुग भी एक पर्सन है। देखो, कोई भी प्रभाव हमारे चारों ओर एक पर्सन के, एक व्यक्ति के थ्रू आता है। तो कलयुग भी एक कौन है? पर्सन है। तो जब उन्होंने बोला कि ये चारों चीजें तो आपके साम्राज्य में कहीं है ही नहीं, ये तो कहीं मिले ही नहीं सकती। तो उन्होंने बोला अच्छा तुम धन के ऊपर भी बैठ सकते हो। तो वो कलयुग कहाँ बैठ गए?
जो उनका मुकुट था उसके ऊपर बैठ गए। अब वो राजा परीक्षित वैसे तो हैं शुद्ध भक्त, लेकिन एक दिन वो जंगल जा रहे थे, जंगल जा रहे थे तो वहां पे उनको बहुत तेज प्यास लगी। अब कहते हैं कि जो शुद्ध भक्त है उसको प्यास कैसे लग, लग सकती है, भूख कैसे लग सकती है, उसको तो अपनी इंद्रियों पर पूरा कंट्रोल होना चाहिए, लेकिन भगवान की लीला के अनुसार उनको प्यास लग सकती है। तो प्यास लगी तो एक कुटिया में देखे तो वहाँ पे एक व्यक्ति गहन अध्ययन मेडिटेशन में, ध्यान में है। तो जब उसको उन्होंने बोला कि आप मुझे प्यास लग रही है, मुझे पानी चाहिए, तो उन्होंने ध्यान नहीं दिया। ब्राह्मण थे, गहन ध्यान में लीन थे। तो उनको आया गुस्सा। अब फिर कोई क्वेश्चन कर सकता है कि एक शुद्ध भक्त को गुस्सा कैसे आ सकता है, तो बोल सकते हैं कि हाँ एक लीला है, यदि भगवान चाहें तो प्यास भी लग सकती है, भगवान चाहें तो गुस्सा भी आ सकता है। तो उनको गुस्सा आया, उन्होंने पास में एक सर्प, मरा हुआ सर्प उनके गर्दन में डाल के वो वापस चले गए। जब उस ब्राह्मण के बच्चे को ये पता चला तो वहीं से उसने श्राप दे दिया। देखो उस टाइम के ब्राह्मण से ब्राह्मणों की गति नीचे होने लगी, ब्राह्मणों की दुर्दशा होने लगी। जब उस ब्राह्मण ने अपनी शक्तियों का दुरुपयोग किया और उन्होंने श्राप दिया राजा परीक्षित जो शुद्ध भक्त थे कि तुम्हारी सात दिन के अंदर तक्षक नाग से मृत्यु हो जाएगी, तुमने मेरे पिता के साथ इतना दुर्व्यवहार किया, तुम्हारा भी साथ ये होगा। आप थोड़ा आगे आ जाइए ताकि पीछे लोग आ सकें, जितना आगे आ जाए आ जाए, गैप भर दीजिए। तो तक्षक नाग, अब चाहते तो राजा परीक्षित महाराज इस श्राप को खत्म कर सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। यहाँ पे ये सीख लेने की है, यदि हम अच्छे भक्त हैं, हम यदि अच्छे भक्त हैं तो भगवान के द्वारा जो भी हमें दिया जाता है, चाहे वो बुरा है या अच्छा है, हम उसको प्रसाद की तरह लेते हैं। दोबारा बताऊं, यदि हम एक अच्छे भक्त बनने का प्रयास कर रहे हैं तो हमारी लाइफ में जो भी अच्छा या बुरा आता है हम उसे भगवान के प्रसाद की तरह लेते हैं। ये बहुत ज़रूरी है। यदि ये लाइन पकड़ लिया तो हमारी जीवन, हमारे भक्त जो भी भक्त बैठे हैं उनके जीवन एकदम खुशी हो सकता है, खुशमय हो सकता है, ब्रह्मभूता प्रसन्नात्मा हो सकता है। प्रसाद की तरह लेना है। उन्होंने श्राप को कैसे ले लिया? भगवान की इसमें कोई बहुत बड़ी मेरे लिए फ़ायदा है। क्या फ़ायदा है? वो बोलते हैं कि मैं खुद से इस पूरे साम्राज्य से दूर नहीं हो पा रहा हूँ, मैं इससे डिटैच नहीं हो पा रहा हूँ, मैं इससे अलग नहीं हो पा रहा हूँ। मैं जानते हुए भी भगवान की भक्ति ही सब कुछ है, मैं सब कुछ जानते मानते भी मैं इस परिवार में, साम्राज्य में और इस प्रजा के साथ में फंसा हुआ हूँ। तो भगवान ने इतना सुंदर चक्र रचा है मुझे इस सबसे पार करने के लिए। हमारे कुछ वृद्धजन यही बोलते हैं कि प्रभु जी समझ तो सब आती है लेकिन छोड़ा नहीं जाता। तो आपको भी तक्षक नाग का श्राप दिलवाएं? तो जब उनको सात दिन का ये तक्षक नाग से श्राप मिला, उन्होंने उसको भगवान की आशीर्वाद समझा और उन्होंने फिर ये पूछना स्टार्ट किया कि अब मुझे इन सात दिनों में क्या करना है। उनके पास बहुत कुछ धन धान्य, साम्राज्य, पावर, शक्ति सब कुछ थी, लेकिन उन्होंने सबसे पूछा। सबसे पूछने के बाद उनको ये सुनने को मिला कि आपको नदी के तट पे, गंगा नदी के तट पे सुखदेव गोस्वामी के मुंह से श्रीमद् भागवतम का श्रवण करना चाहिए। वहां से ये वर्ड आता है सप्ताह। सप्ताह मतलब क्योंकि उनके पास केवल और केवल और केवल सात दिन थे, इस कारण से ये वर्ड, ये शब्द सप्ताह सुनने को मिलता है। अदरवाइज पूरे भागवतम में कहीं भी ये सप्ताह वर्ड नहीं है। नित्य सप्ताह सेवया कहीं नहीं लिखा हुआ है। हाँ, नित्य भागवत सेवया लिखा हुआ है। हर दिन हमें भागवत का सेवन करना चाहिए, उसकी सेवा करना चाहिए, उसको पढ़ना चाहिए, मनन करना चाहिए, सुनना चाहिए हर दिन। सप्ताह इसलिए ताकि सात दिन में सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को ये भागवतम सुना सकें। अब उन सात दिनों में उन्होंने क्या किया? हमारी तरह नहीं, चार घंटे पांच घंटे आए, थोड़ा गीत गाए और सप्ताह सुनकर वापस घर चले गए और वही फिर रोटी कपड़ा मकान। उन्होंने क्या किया, उन सात दिनों में ना कुछ खाना, ना पीना और ना ही सोना, ना ही कोई दस मिनट का व्हाट्सएप और फेसबुक और इंस्टाग्राम चलाना। उन्होंने क्या किया, सात दिन केवल और केवल और केवल भागवत सुनी सुखदेव गोस्वामी के मुंह से परीक्षित महाराज ने, और उन सात दिनों के अंदर उन्होंने उस कंप्लीट कर दिया। इसके अंदर फर्स्ट कैंटो से लेके टेंथ कैंटो तक और इवन ट्वेल्थ कैंटो तक का पूरा भागवतम सुखदेव गोस्वामी ने सुना दिया। लेकिन जब सप्ताह किया जाता है वो केवल और केवल दसम अध्याय कैंटो को ही ध्यान में रखकर किया जाता है, क्योंकि उसमें बहुत लीलाएं हैं भगवान की, अच्छी अच्छी चीज़ें उसमें बताई गई हैं, तो बड़ा रस आता है, बड़ा मज़ा आता है। लेकिन जो और कैंटो हैं, थर्ड कैंटो, फिफ्थ कैंटो, जिसमें टाइम के बारे में बताया जाता है, जिसमें बहुत सारे विवरण दिए गए हैं जो थोड़े बोरिंग भी लगते हैं, उनके बारे में बहुत ज़्यादा बताया नहीं जाता। कुछ गृहस्थ के बारे में, गृहमेधी के बारे में बताया जाता है, उसके बारे में भी बहुत ज़्यादा विवरण सप्ताह करने वाले लोग नहीं करते। तो इस तरह से ये सप्ताह भागवत स्टार्ट आया। अब ये भागवत क्या सुखदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को ही बोला? नहीं। कृष्ण ने जब सबसे पहले ये सृष्टि को रचना की तो उसमें ब्रह्मा जी की भी रचना की गई। अब ब्रह्मा जी को पता नहीं था कि अब मुझे करना क्या है। वो गर्भोदकशायी विष्णु के जो कमल है, पेट नाभि से कमल निकलता है, उसमें वो ऊपर नीचे घूम रहे थे, कभी ऊपर जाएं कभी नीचे जाएं, पता चले कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा। तो वो उन, उनको दो वर्ड सुनने को मिले, तपा। तो उन्होंने तपस्या करना स्टार्ट किया। जब तपस्या से खुश होकर भगवान ने उनको उनके हृदय में क्या सुनाई? श्रीमद् भागवतम। ये श्रीमद् भागवतम वेद व्यास जी जब अपने मैच्योर स्टेज में थे, कहते ना जब आपने पूरा अध्ययन कर लिया और उसके बाद जब आप लास्ट एंड फॉरमोस्ट, लास्ट में जब आप कुछ करना चाहें, तब उन्होंने श्रीमद् भागवतम की रचना की। इसलिए श्रीमद् भागवतम को एक विशेष दर्जा दिया गया है, उसको बहुत ही इम्पोर्टेंट पुराण बोला गया है। इसको अमल पुराण भी बोलते हैं, इसको निगम कल्पतरु, पका हुआ फल भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जब वेद व्यास जी ने वेद लिख दिए, एक वेद लिखा, उसको चार में डिवाइड किया, उपनिषद किए, पुराण किए, वेदांत सूत्र लिखे, लेकिन इन सबको लिखने के बाद भी महाभारत भी लिख दी, इन सबको लिखने के बाद भी वो सेटिस्फाई नहीं थे। वो इतना व्यथित थे, उन्होंने, उनको समझ नहीं आ रहा था ये सब कुछ लिखने के बाद भी मैं सेटिस्फाई क्यों नहीं हूँ। तो उसी टाइम में कौन आए? नारद जी, उनके गुरु। जब भी कोई डिससेटिस्फाई होता है तो नारद जी आ जाते हैं। आपकी लाइफ में तो नहीं आएंगे, आपकी लाइफ में प्रभुपाद जी आएंगे। प्रभुपाद के बुक्स के थ्रू, डिवोटीज के थ्रू। ये भी कौन है? वेद व्यास जी और नारद जी के रिप्रेजेंटेटिव हैं। तो जब भी हम परेशान होते हैं, भगवान ऐसी मोमेंट्स, ऐसे अपॉर्चुनिटी, मौका देखते हैं। ध्रुव महाराज जब परेशान हुए अपने पिता और अपनी सौतेली माँ से, तो भगवान को पकड़, भगवान ने इस चीज को पकड़ा और उन्होंने किसको भेज दिया? नारद जी को भेज दिया। तो तब तब जब जब आपकी लाइफ में कुछ परेशानियां आएंगी तो आप गौर करना कि भगवान की गाइडेंस आ रही है, ये आपके ऊपर है कि या क्या उस गाइडेंस को, क्या उस मौके को आप पकड़ पाते हो या आप उसको छोड़ देते हो। तो जब वेद व्यास जी को नारद जी पहुंचे तो उन्होंने उनसे पूछा कि तुम्हारे इस व्यथा का क्या कारण है? तो नारद जी ने उनको बताया कि एक्चुअली भी तुमने सब कुछ लिख दिया और तुमने महाभारत बना के तो ये कर दिया जो लोग और ज़्यादा इस मटेरियल वर्ल्ड में, इस भौतिक जगत में फंस जाएंगे। तो तुम्हें अभी क्या करना है, भगवान और भगवान के भक्तों का ग्लोरिफिकेशन करना है। कृष्णा का और कृष्ण के जो भक्त हैं उनका ग्लोरिफिकेशन करना है। जब उनको ये बात समझ में आई तो वेद व्यास जी ध्यान में गए, वहाँ उन्होंने पूरा रियलाइजेशन किया। रियलाइजेशन करके उन्होंने देखा कृष्णा है, उनके पीछे माया है और ये भौतिक जगत कैसे चल रहा है। उसके बाद फिर उन्होंने भागवतम की संरचना की। एक और कारण है भागवतम संरचना करने का कि वेदांत सूत्र जो होते हैं, वेदांत सूत्र का मतलब है कि जितना भी ये जो सूत्र हैं उसके अंदर सब कुछ लिखा गया है। इनको आप एक क्वेश्चन भी बोल सकते हैं। क्वेश्चंस के आंसर भी किसने लिख दिए? वेद व्यास जी ने। एक पेपर भी बनाया और पेपर का आंसर भी किसने कर दिया? जिसने लिखा है, ताकि कोई गलती ना हो, लोग उसको गलत तरह से ना समझें। यदि आप अपना कोई संप्रदाय चलाना चाहते हैं तो आपके पास वेदांत सूत्र की टिप्पणी होनी चाहिए। लेकिन ब्रह्मा माधव गौड़ीय संप्रदाय में वेदांत सूत्र की कोई टिप्पणी नहीं की गई। क्योंकि, क्यों नहीं की गई? क्योंकि वेद व्यास जी ने स्वयं ने उन वेदांत सूत्र पर टिप्पणी खुद ही करके दे दी। जो खुद लेखक है वही उसका आंसर भेज दिया, तो वो आंसर सबसे ज्यादा अच्छा होना चाहिए। तो इस कारण से ब्रह्मा माधवा गौड़ीय संप्रदाय जिसमें आप सभी लोग बैठे हैं, वो एक स्कूल है, वो एक यूनिवर्सिटी है जिसको हम ब्रह्मा माधवा गौड़ीय संप्रदाय बोलते हैं। ब्रह्मा क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये ज्ञान कृष्ण ने ब्रह्मा को दिया। माधवा क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके जो पर्सन के फॉर्म में जो हैं वो सबसे पहले माधवाचार्य आए वेद व्यास जी के बाद। गौड़ीय इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसी संप्रदाय में चैतन्य महाप्रभु आए, उनका रंग गोल्डन गॉड येलो कलिश कलर था, इस कारण से उनको गॉड बोलते हैं। इसीलिए इस संप्रदाय, इस यूनिवर्सिटी, इस कॉलेज का नाम क्या पड़ा है? ब्रह्मा माधवा गौड़ीय संप्रदाय। ऐसी कुल चार संप्रदाय हैं जिनमें से एक ही संप्रदाय जिसमें स्वयं चैतन्य महाप्रभु आए हैं।
तो ब्रह्मा माधव गौड़ी संप्रदाय अपना खुद की कोई टिप्पणी नहीं की। चैतन्य महाप्रभु ने बोला कि हमें किसी टिप्पणी की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि स्वयं भागवतम हमारे साथ है। चैतन्य महाप्रभु और उनके जितने भी भक्त थे वो श्रीमद् भागवतम को अपने डेली रूटीन में ऐसे गाते हैं जैसे हम अपने गाने और फिल्म के डायलॉग्स गाते हैं। और यदि हम अपने अपने इस स्पिरिचुअल समूह में देखें तो हम भागवतम को ऐसे करते हैं। आप यदि गौर करेंगे तो हम सारे डिवोटीज भाग, भगवत गीता सॉरी भगवत गीता को हम एक दूसरे से गा रहे होते हैं। यदि कोई ज़्यादा हंसता है तो हम बोलते हैं हाँ हाँ ब्रह्म भूता प्रसन्नात्मा। यदि कोई बहुत ज़्यादा अच्छे से इंगेज होता है तो हम उसको यद करोसी यद अस्नासी बोल रहे होते हैं। यदि कोई यज्ञ शिष्टा, यदि कोई प्रसादम मांग रहा होता है तो हम थ्री पॉइंट वन थ्री गा रहे होते हैं, यज्ञ शिष्टा सना संतो। तो हम अपने जीवन में, मैंने गौर किया है कि हम जितने भी भक्त हैं, क्योंकि हम भगवत गीता से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं, बहुत ज़्यादा उसको अपनी लाइफ में, अपने जीवन में पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं। लेकिन चैतन्य महाप्रभु और सनातन गोस्वामी, रूप गोस्वामी जितने भी भक्त थे चैतन्य महाप्रभु के, वो सब भागवतम से इतने ज़्यादा परिचित थे कि वो अपने डेली लाइफ में भागवतम गाया करते थे। जहां भी उन्हें सिमिलरिटी दिखती थी वहां वो भगवत भागवतम का एक श्लोक बोल दिया करते थे। तो उन्होंने भागवत पुराण को वेदांत सूत्र की एक कमेंट्री बोली है, इस कारण से उन्होंने कोई कमेंट्री नहीं की। लेकिन क्या हुआ, जब गलता जी, जो आप जयपुर में बांधते हैं, इसको स्पिरिचुअलिज्म का एक बहुत बड़ी गद्दी बोला करते थे बहुत साल पहले। इस संप्रदाय ने बोला कि जब राधा गोविंद देव जी के साथ में राधा रानी जी की भी सेवा की जा रही थी, वर्शिप की जा रही थी, तो उन्होंने क्वेश्चन कर दिया। उन्होंने बोला कि आपकी संप्रदाय में माधवाचार्य जी आते हैं और माधवाचार्य जी कृष्ण की ही सेवा करते हैं, वहां पे तो कोई राधा रानी की सेवा नहीं होती। तो आप उस संप्रदाय में होते हुए आप कैसे कह सकते हैं और कैसे आप राधा रानी जी की सेवा गोविंद के साथ में कर सकते हैं? तो यहाँ के जो राजा थे वो तो भगवान के बड़े भक्त थे, वो तो चाहते थे कि राधा और गोविंद देव जी दोनों की सेवा साथ में हो। लेकिन जब किसी ने क्वेश्चन कर दिया तो उन्हें उसका आंसर देना आवश्यक है। तो उन्होंने उसके आंसर के लिए किसको बुलाया? वैष्णव आचार्यास को। उन्होंने बोला कि आपको इसका आंसर देना होगा, अदरवाइज राधा रानी जी की सेवा गोविंद देव जी के साथ में नहीं की जा सकती, क्योंकि हम जिस संप्रदाय से आते हैं उस संप्रदाय में माधवाचार्य और वो हमेशा अकेले ही ये संप्रदाय में कृष्ण की सेवा किए हैं। उडुपी माधवाचार्य, वहां पे आप जाएंगे तो कृष्ण की सेवा की जाती है।
तो बलदेव विद्याभूषण को इस चीज़ के लिए जयपुर बुलाया गया। जब वो जयपुर आए तो उन्होंने देखा कि वेदांत सूत्र की टिप्पणी श्रीमद् भागवतम अपने आप में पूर्ण है, लेकिन फिर भी यदि ये नहीं मानते तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सात दिन के अंदर गोविंद भाष्य लिखा। एक्चुअली वेदांत सूत्र की टिप्पणी करने के लिए नब्बे साल, एक सौ बीस साल लगे हैं बहुत सारे आचार्यास को, लेकिन उन्होंने बोला बलदेव विद्याभूषण ने कि ये मेरे बस की बात नहीं है, भगवान स्वयं आप आइए और इस टिप्पणी को सात दिन के अंदर कंप्लीट कीजिए। तो इस सात दिन के अंदर उन्होंने जो भी और टिप्पणियां थी उनको रिफ्यूट किया, उनको ये बताया कि इसमें ये कमी है, ये गलती है और ये ऐसे सही है, और इसके साथ में एस्टेब्लिश किया कि राधा रानी जी गोविंद जी के साथ में वर्शिप की जा सकती है। तो इसको रामानंदी संप्रदाय ने नाना करते हुए भी एक्सेप्ट किया। तो ये बहुत बड़ी बात थी और इसको गोविंद भाष्य के रूप में बोला जाता है। ये बहुत बड़ी जीत थी। एक्चुअली में जीत नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि यदि किसी को पता हो तो ये श्रीमद् भागवतम है, वेदांत सूत्र की नॉर्मल कमेंट्री है, तो वो उसको एक्सेप्ट करते। लेकिन रामानंदी संप्रदाय चाहते थे कि जो माधवाचार्य संप्रदाय है इसको ये पराजित हों और हमारा साम्राज्य यहाँ आए, तो इस कारण से बलदेव विद्याभूषण गोविंद भाष्य के रूप में यहाँ पे श्रीमद् भागवतम का उल्लेख किए। श्रील प्रभुपाद हमारे जो आचार्य हैं, उनको श्रीमद् भागवतम की इस वैल्यू, ये इस इसकी योग्यता, इसकी जो शक्ति है उसके बारे में पता था। श्रील प्रभुपाद उन्नीस सौ पैंसठ में फॉरेन विदेश गए थे। थोड़े ही सालों में उन्होंने एक सौ आठ मंदिर बना दिए और इतने सारे लोग हो गए, इतने सारे भक्त हो गए कि वो पूरा दिन उनका मैनेजमेंट में चला जाता था। लेकिन उनको पता था कि मुझे श्रीमद् भागवतम को कंप्लीट करना है, तो वो कब रात में एक बजे जग कर श्रीमद् भागवतम को ट्रांसलेट करते थे इंग्लिश में। एक बजे से लेके चार बजे तक, चाहे वो सोए या नहीं सोए, लेकिन वो इस पर्टिकुलर आवर्स में श्रीमद् भागवतम या चैतन्य चरितामृता या कृष्णा बुक या और भी कोई, कोई भी बुक, भगवत गीता, हर बुक को वो वन टू फोर में, वन टू फोर रात के में वहाँ ट्रांसलेट करके उसको करते थे।
एक दिन की बात है, जब प्रभुपाद जी बैठे थे तो क्या होता था, जैसे ही चार बजे तो कुछ डिवोटी वहाँ आते थे और जो भी उन्होंने ट्रांसलेट किया उसको ले जाकर उसको रीप्रिंट करने के लिए पूरा सिस्टम में डाल दिया करते थे। तो जब देखा कि वहाँ पर प्रभुपाद जी ने आज केवल और केवल एक वर्ड लिखा है, तो वो बड़े आश्चर्यचकित हुए कि ऐसा कैसे हो सकता है कि पूरे तीन घंटे के अंदर प्रभुपाद जी ने केवल एक वर्ड लिखा है। तो उन्होंने पूछा, प्रभुपाद आज आपको आपकी तबीयत ख़राब है या क्या हुआ, ऐसा क्या हो गया कि आप केवल और केवल एक ही शब्द लिखे हैं? तो प्रभुपाद जी बोले कि मैं चाहता हूँ कि इस जो श्रीमद् भागवतम है ये जब लोगों तक पहुँचे तो जो भगवान बोलना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, वो एज it is उनके पास जाए। तो मैं मनन कर रहा था, चिंतन कर रहा था और इस कारण से मैं केवल एक शब्द लिख पाया। आपको ये गौर करना चाहिए कि जो हम वर्ड टू वर्ड मीनिंग इसका हम यहाँ पढ़ते हैं, इसका कितना वैल्यू हमारे आचार्य के लिए है। हर ट्रांसलेशन के हर वर्ड और एक तात्पर्य का कितना वैल्यू इनको है, जिन्होंने रात रात भर जगकर ये श्रीमद् भागवतम को बनाया है। ये एक ऐसा लिटरेचर है, यदि कोई भी व्यक्ति ठान ले कि मुझे इसको पढ़ना है और तीन से चार महीने, पाँच महीने के अंदर यदि वो डेली बेसिस पे चैंटिंग करते हैं और श्रीमद् भागवतम का अध्ययन करते हैं, तो उनकी लाइफ में इतना मेंटल कंट्रोल उनको अपनी लाइफ में मिलेगा कि जिसकी कोई कामना नहीं कर सकते। हम जो हैंकर कर रहे हैं, हम जो लालसा कर रहे हैं इस जीवन के अंदर, वो चैंटिंग, भगवान के नाम का जप करने से और श्रीमद् भागवतम का डेली बेसिस पे अध्ययन करने से। कई लोग तो ऐसे हैं जैसे कि उनकी लाइफ में ये एक इनके इनके इसके बिना वो ज़िंदगी में जी नहीं सकते। ऐसा हमें श्रीमद् भागवतम को अपनी लाइफ में उतारना है। कल ही मैं, हम ती, तीन डिवोटी और एक बाहर से आए हुए थे, वो रिसेंटली अपने फॉरेन किसी यात्रा पे अपनी फैमिली के साथ में गए थे। तो वो चौथे अध्याय को ख़त्म नहीं कर पा रहे थे, उनके बहुत ज़्यादा, कल ही की बात है, रात की शाम की मैं बैठा था, तो वो अपना एक दृष्टांत, अपना एक, एक वो बता रहे थे।
स्कोडा जो फ्रेंचाइजीज है उसके शायद ओनर थे वो, जो आजकल कल आए थे यहाँ पे। तो वो भागवतम के फोर्थ कैंटो के लास्ट अध्याय पे थे, तीन से चार अध्याय उनके कंप्लीट नहीं हो पा रहे थे। तो उन्होंने प्रण लिया। उन्होंने क्या किया कि एकादशी थी थर्टी फर्स्ट डे, उन्होंने निर्जला एकादशी किया था। और उन्होंने साथ ही साथ में क्या किया कि मुझे ये जब तक मैं जयपुर पहुंचूंगा, जब तक मुझे ये श्रीमद् भागवतम का फोर्थ कैंटो फिनिश करना है। हम भी प्रण लेते हैं, हमें भी इस तरह के प्रण लेने चाहिए कि मेरे पास ये समय है, आज मैं फ्री हूँ, आज मुझे ये फिनिश करना चाहिए। फिनिश दो तरह से होता है, एक तो दिखाने के लिए और एक एक्चुअली में उसको आत्मसात करने के लिए, अपने लाइफ में उसको फॉलो करने के लिए। तो जब उन्होंने ये प्रण लिया तो जहाँ जहाँ उनको मौका मिला, चाहे वो एयरपोर्ट पे बैठे हैं, चाहे वो उस गाड़ी में जा रहे हैं, चाहे वापस आ रहे हैं, चाहे अपने एयरपोर्ट से अपने घर वापस आ रहे हैं जयपुर में, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने भागवतम पढ़ना नहीं छोड़ा। हमारी लाइफ में भी मॉर्निंग से लेकर नाइट तक बहुत ऐसे समय मिलते हैं, पाँच दस पंद्रह बीस पचास मिनट, जहां हम उनको ऐसे ही वेस्ट कर रहे होते हैं। एक और डिवोटी मुझे याद है, हमारी क्लासेस, भागवतम की क्लासेस और भगवत गीता के भक्ति शास्त्री कोर्स हुआ करते हैं, वो वो उस कोर्स को लेते हैं हमारे लिए। तो उनको जब भी मौका मिलता है तो हम स्क्रॉल करते हैं इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, वो क्या स्क्रॉल करते हैं, भागवतम। भागवतम के श्लोक याद कर रहे होते हैं, भागवतम के पेजेस पढ़ रहे होते हैं। अच्छा ये श्लोक मेरे को याद नहीं रहा, कभी अभी कोट करने में जब वो भूल जाते हैं तो वो उस श्लोक को दोबारा खोल रहे होते हैं। तो आप देखिए कि कैसे कुछ लोग भागवतम से अडिक्ट हो गए हैं, उनको नींद नहीं आ रही है यदि उनकी लाइफ में भागवतम सुनने को, पढ़ने को नहीं मिल रही है। ऐसा ऐसा था चैतन्य महाप्रभु के लोगों, डिवोटीज के साथ में, वो उसके बिना रह ही नहीं पा रहे थे। हम में से कितने लोग एक्चुअली में भागवतम को टच कर रहे हैं? हमने मैंने हाथ उठवाया तो बहुत कम लोग हैं। हमें उल्टा करना चाहिए, हमें भगवत गीता, भागवतम, प्रभुपाद की बुक्स, प्रभुपाद की बुक्स किसकी बनी हुई हैं? Bhagavad Gita, Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, Nectar of Devotion. आप कोई भी बुक उठाएंगे उसमें इन तीनों चारों बुक्स का निचोड़ आपको मिलेगा। तो चाहे वो छोटी से छोटी बुक है, चाहे वो मीडियम बुक है, चाहे वो बड़ी बुक है, और चाहे वो स्वयं श्रीमद् भागवतम है, आप एक्चुअली में क्या उठा रहे हैं? आप भागवतम ही उठा रहे हैं, आप भगवत गीता ही उठा रहे हैं। इसलिए प्रभुपाद जी बोलते हैं कि जब भी आप किसी व्यक्ति से मिलो, जब भी आप किसी व्यक्ति से मिलो, उसको मेरी बुक्स उसके हाथ में टच कराओ।
क्योंकि इसमें जब आप इस परपट में आप पढ़ेंगे तो उसमें क्या लिखा है कि ये कैसी है, ये क्या है, साहित्यावतार है। तो जब आप किसी को इससे टच कराओगे तो आप किसको टच करा रहे हो? स्वयं कृष्णा को उससे टच कराए। वो ना भी ले। कई बार हम, मुझे ये बात सुनने को मिलती है कि प्रभु जी ये बुक डिस्ट्रीब्यूट करने से क्या फायदा, लोग पढ़ते तो हैं नहीं, नहीं पढ़ें लेकिन वो टच कर रहे हैं, टच करने से उनको बहुत फायदा है। और वो बुक भगवान के अरेंजमेंट से ऐसे व्यक्ति के पास चली जाएगी जो उसको पढ़ेगा भी, मनन भी करेगा और भक्त भी बनेगा। हमारी लाइफ में मैंने खुद ने मेरी लाइफ में ऐसा देखा है, हमारे और भी डिवोटीज़ की लाइफ में मैंने देखा है। एक बुक मुझे दी गई एक साल पहले, मैंने वो मेरी कबर्ड में रखी, लेकिन जब मुझे इसके बारे में किसी ने और बताया तो मैंने उसको दो दिन या तीन दिन में पढ़ दिया। तो कब ये एटम बॉम्ब फटेंगे हमें पता नहीं। तो इसीलिए हमें खुद को ये पढ़ना चाहिए और हमें जब मौका पड़े अपनी बैग में, अपने गा-, गाड़ी में, अपने, अपने कहीं भी आसपास आपको ये छोटी बुक्स रखनी है। ये प्रभुपाद के बॉम्ब्स हैं। रसगुल्ला भी प्रभुपाद का एक बॉम्ब है, वो खाने के रूप में है, और ये भागवतम, भगवत गीता, ये भगवान प्रभुपाद की जो बुक्स हैं ये भी एक बॉम्ब है। ये कब ज्ञान के रूप में किसी के अंदर फटेंगे और कब वो भक्त बनेगा उसका किसी को पता नहीं। भागवतम का इतना ग्लोरिफिकेशन सारे पुराणों में बताया गया है कि कहते हैं कि हमारे जो आचार्य थे प्रभुपाद के जो गुरु और गुरु के पिताजी, वो भी गुरु थे भक्ति विनोद ठाकुर महाराज। उनके समय में एक पेपल, पीपल का वृक्ष था, उसके अंदर एक भूत रहता था। वो भूत सभी लोगों को परेशान करता था और लोग बहुत उससे परेशान थे, उसके यहाँ आसपास आते नहीं थे। तब आप देखिए कि आचार्य का भागवतम पर कितना विश्वास है। उन्होंने क्या किया, भक्ति विनोद ठाकुर महाराज ने उस पीपल के पेड़ के पास गए और वहां पे भागवतम रिसाइट करने लगे।
Nine one seven zero
और आप समझ सकते हैं क्या हुआ, वो भूत भक्त बन गया और वहां से चला गया।
six.
तो हमारे अंदर भी बहुत भूत बैठे हैं। कौन से भूत हैं? काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर।
Double two seven.
आपके पास कितना भी पैसा है, यदि आपके पास लोभ है ना, बहुत खतरनाक है। यदि आपके पास खूब नेम फेम है लेकिन आपके पास जेलसी है, एक दूसरे से ईर्ष्या है, बहुत खतरनाक है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, क्रोध है, छोटी-छोटी बात पे आप गुस्सा हो गए, गुस्सा हो गए तो बस गुस्सा ही हो गए, दो चार दिन की गई। जब हम भागवतम का अध्ययन करते हैं, भगवत गीता का अध्ययन करते हैं, चैंटिंग करते हैं, तो ये जो भूत हैं हमारे अंदर वो भक्त बनने लगते हैं। और जब हम, जब हम हमारे अंदर के जो भूत हैं भक्त बनते हैं, तब हमें समझ में आता है कि भगवान की भक्ति क्या है। तो श्रीमद् भागवतम का इतना वैल्यू है। प्रभु आप इसमें यदि चलाएंगे तो श्रीमद् भागवतम ट्वेल्थ कैंटो के thirteenth chapter, last chapter, glorification of Srimad Bhagavatam, thirteenth verse से चलाइए। कई बार जब तक ये चले, जब तक मैं और कुछ आपको बताना चाहूँगा। कई बार लोग बोलते हैं कि कौन सा वेद पुराण क्या हमें पढ़ना चाहिए। कहते हैं हर चीज़ में कुछ तो बेसिक है, कुछ मीडियम है और कुछ हाईएस्ट है। चाहे आप मैथमेटिक्स में देख लीजिए तो बहुत लोअर मैथमेटिक्स भी होती है, मीडियम मैथमेटिक्स भी होती है और हायर मैथमेटिक्स भी होती है, और उनके पढ़ाने के जगह भी अलग-अलग होते हैं। यदि आप हायर मैथमेटिक्स पढ़ना चाहते हो तो आपको रिसर्च सेंटर्स में जाना होगा, वहाँ पे हायर मैथमेटिक्स पढ़ाई जाएगी। ऐसे ही ये जो वेद हैं, पुराण हैं, इनमें भी कुछ हाईएस्ट है। वो कैसे पता चलता है? वो पता चलता है कि उनको सुनने वाले लोग कौन हैं, उनकी कैपेसिटी क्या है। अभी आप वो कर दीजिए एक बार खोल के उसको, Twelfth canto thirteenth chapter, last chapter के थर्टींथ श्लोक से, और उसको वो, अ, आप मिनिमाइज कर दीजिए, मैं फिर आपको बताऊंगा। तो मैं क्या बता रहा था? हाँ, भागवतम कहाँ बोली गई? भागवतम आप गौर कीजिए, जितने भी बड़े-बड़े all over world, not even world, all over ब्रह्मांड के बड़े-बड़े ऋषि मुनि वहां भागवत सुनने के लिए आए थे, जब सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को भागवतम सुना रहे थे। उनके अंदर कोई इच्छा नहीं है काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर की, उनको वो दूर करना ही नहीं है। उनके मन में ये इच्छा थी कि ये सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को भागवतम सुना रहे हैं और इससे अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता। उनके अंदर वो सोते ही नहीं है, उन्होंने अपने इंद्रियों पर काबू कर रखा है। नारद जी वहां बैठे हैं, वेद व्यास जी वहां बैठे हैं और जितने भी ऋषि मुनि हैं अलग-अलग प्लेनेट से वो लेकर वो कहाँ आ रहे हैं, भागवतम सुनने आ रहे हैं। मैंने क्या बताया, यदि हायर मैथमेटिक्स आप सुनना चाहते हो तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा?
रिसर्च सेंटर्स जाना पड़ेगा। IISc, Indian Institute of Science, Bangalore के अंदर, वहां पे आपको रिसर्च में आपको हायर प्रिंसिपल्स बताए जाएंगे। उसकी बेसिक प्रिंसिपल्स कहाँ बताए जाएंगे? एलकेजी यूकेजी में, वन प्लस वन टू। लेकिन एब्स्ट्रैक्ट मैथमेटिक्स कहाँ बताई जाएगी? हायर इंस्टीट्यूट्स के अंदर। ऐसे ही सेम जो ज्ञान है, धर्म है, रिलीजन है, उसके हाईएस्ट प्रिंसिपल्स जो हैं वो उन लोगों को बताए जाएंगे जो उसके कैपेबल हैं। ऐसे टाइम प्लेस सर्कमस्टांसेस, अब टाइम देखिए, किसी व्यक्ति के पास केवल सात दिन है। अब उसको ये पूछना है कि इन सात दिनों में मुझे क्या करना है। देखो टाइम देखिए, प्लेस देखिए, प्लेस कहाँ है? गंगा के किनारे। सर्कमस्टांसेस है कि मुझे अब इस क्षण में क्या करना चाहिए। टाइम प्लेस सर्कमस्टांस और कैपेसिटी ऑफ इंडिविजुअल, कि उसकी क्षमता क्या है। परीक्षित महाराज सात दिन तक कुछ खाए नहीं, कुछ सोए नहीं, किसी और चीज का उनको ध्यान नहीं, और उनको इतना रस आ रहा है कि यदि थोड़े मोमेंट के लिए भी यदि सुखदेव गोस्वामी चुप हो जाएं तो उनको क्वेश्चन से जागृत करते थे, बोलो बोलो, अरे तुम बताते रहो, रुको नहीं। तो ऐसे आप दूसरी जगह देखिए, कुंती महारानी, कुंती महारानी बोलती हैं भगवान आप मेरे साथ मेरे दुख में थे, तो कि आप मुझे दुख दीजिए। विपदा संतु तहा शाश्वत तत्र तत्र जगत गुरु, मुझे क्या दीजिए, मुझे दुख दीजिए। क्यों? क्योंकि जब आप मुझे दुख देते हो तो आप पर्सनली मेरे साथ रहते हो, मुझे आपका पर्सनल एसोसिएशन चाहिए, मुझे आप ऐसे चाहिए, पर्सन दिखते हुए चाहिए, चाहे आप दुख दीजिए सुख दीजिए फर्क नहीं पड़ता। तो देखिए कैपेसिटी ऑफ इंडिविजुअल, मतलब उन व्यक्ति, उन लोगों की क्षमता क्या है जो भागवतम सुन रहे हैं, जो भागवतम के किरदार हैं, जो डिवोटी हैं। तो इस तरह से इस, इस कारण से इसको एक mature fruits of Vedic literature बोलते हैं। कई बार लोग बोलते हैं पुराण जो हैं वो लेस इंपॉर्टेंट हैं, वेद ज्यादा अच्छे हैं, वेद श्रुति हैं, पुराण स्मृति हैं। लेकिन बहुत जगह पे इसको रिफ्यूट किया गया है। एक्चुअली में पुराण एक एग्जाम्पल्स हैं, जैसे मैथमेटिक्स के अंदर कुछ सूत्र होते हैं, उन सूत्रों को यदि आपको और अच्छे से समझना है तो आप क्या करते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। उन एग्जाम्पल्स के थ्रू वो जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला आपके लाइफ में, आपके माइंड में फिट हो जाता है, सेट हो जाता है। ऐसे ही जब श्रुति हैं, वेदांत सूत्र हैं, वो क्या हैं, फॉर्मूले हैं।
और पुराण और इतिहास, वो उनमें उनके एग्जाम्पल दिए गए हैं कि कैसे इन फॉर्मूलेज को, ये जो भी लिखा गया है, इनको कैसे कृष्णा ने और उनके भक्तों ने मिलके इसको एग्जाम्पल के रूप में दिखाया गया है। तो पुराण वेदों को हेल्प करते हैं, ना कि कम या ज़्यादा हैं। तो ये गलत है बोलना है कि पुराण लेस इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से जो भागवतम है, अब हम इस लास्ट पॉइंट्स हैं, वह केवल तीन श्लोक चार श्लोक हैं जिसमें भागवत के बारे में और बताया गया है। थोड़ा और एनलार्ज कर दो, हाँ नीचे जाओ, ट्रांसलेशन, अनुवाद। यदि कोई व्यक्ति भाद्र मास यदि कोई व्यक्ति भाद्र मास की पूर्णमासी को सोने के सिंहासन पर रखकर श्रीमद् भागवतम का दान उपहार के रूप में देता है तो उसे परम दिव्य गंतव्य प्राप्त होता है। कोई बात नहीं, सोने का सिंहासन तो ना रखो, लेकिन ऐसे भी आप देंगे तो भी भागवतम का इतना वैल्यू किया गया है। हाँ, नेक्स्ट। अन्य सारे पुराण तब तक संत भक्तों की सभा में चमकते हैं जब तक अमृत के महासागर श्रीमद् भागवतम को नहीं सुना जाए। आपने बाकी सब कुछ तो पढ़ लिया लेकिन भागवतम को टच नहीं किया, सही नहीं है। नेक्स्ट, श्रीमद् भागवतम को समस्त वैदिक दर्शन का सार कहा जाता है, जिसके जिसे इसके अमृत में रस से तुष्टि हुई है वह कभी अन्य किसी ग्रंथ के प्रति आकृष्ट नहीं होता। सच में ये बात है। आप भगवत गीता भागवतम पढ़ना स्टार्ट कीजिए, आप न्यूज़पेपर पढ़ना भूल जाएंगे। आप कहेंगे क्या फ़ायदा है इसका न्यूज़पेपर का, आप कहेंगे क्या फ़ायदा है इस फोर्ब्स का और ये और वो, कितनी सारी मैगजीन्स हम पढ़ते हैं, कितने सारे हम कुछ और चीज़ें पढ़ने लगते हैं। जो भी सेल्फ हेल्प बुक हैं, सेल्फ हेल्प बुक समझते हैं, अपने पर्सनैलिटी को डेवलप करने के लिए कोई करोड़ों बुक बाजार में मिलती हैं। मैं बताता हूं, एक श्लोक आप अपना भागवत गीता या भागवतम का अपने मन में धारण कर लिए और उसमें लाइफ जी लिए तो जितनी भी करोड़ों बुकें वो एक साइड हो गई, उनसे ज्यादा हम अपना लाइफ को अच्छा कर सकते हैं। क्योंकि जिसने वो बुक लिखी है हो सकता है वो खुद फॉलो ना कर रहा हो, लेकिन जिसने भगवत गीता लिखी है, भागवतम लिखी है, वो खुद भगवान कृष्ण हैं। उन्होंने खुद ने ये बोला है, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि उन्होंने उसको फॉलो ना किया हो। वो आचार्य जो ये बोल रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि उन्होंने बोला ना हो। ओके, नेक्स्ट, सिक्सटींथ लास्ट।
जिस तरह गंगा समुद्र की ओर बहने वाली समस्त नदियों में सबसे बड़ी है, भगवान अच्युत देवों में सर्वोच्च हैं और भगवान शंभु वैष्णवों में सबसे बड़े हैं, उसी तरह श्रीमद् भागवत समस्त पुराणों में सर्वोपरि है। बस हमें ये याद रखना है, ये जो भगवत पुराण है हमें किन से सुनना है? जो खुद इसको फॉलो करते हैं। इसीलिए एक तो होती है भक्त भागवत और एक होती है बुक भागवत। तो जो ये बुक है, जो ये भगवत गीता, ये ये जो बुक है, इसको हमें किससे सुनना चाहिए? भक्त भागवत से, जो उसको स्वयं फॉलो करते हैं। इसीलिए जो भागवत प्रभुपाद के द्वारा सुनाई गई है, प्रभुपाद के द्वारा जो बोली गई है, उसको आपको सुनना चाहिए। आपके समझ में ना आए, गारंटी है आपकी लाइफ में प्यूरिफिकेशन, शुद्धता, स्वच्छता, आपके मन को शांति मिलेगी। तो ये भागवतम के बारे में कुछ बताया गया है, जो जो भी बताया गया था मैंने आज इसको कंपाइल करके आपके सामने बताया। आपका यदि कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, वैसे अदरवाइज आज का यहीं कंप्लीट ख़त्म करते हैं। हरे कृष्ण। श्रीमद् भागवतम की जय।